वेलकम तो भाड़ी फैमिली व्लॉग्स आई हो आप सब बहुत अच्छे होंगे कल है मेरे भाई की बेटी का नामपरण जसमेन आपको आज के व्लॉग में बताया था और हर किसी घर में जो परिशानी होती है कि क्या पहने और क्या ना पहने मम्मी ने तो एक साड़ी पहन के अब हम लोग सोच रहे हैं मम्मी खुद्स खड़े हो के सोच रहेगी क्या पहनू तो ऐसे ही चल रहा है सब अब पहले तो मम्मी का डिसाइड होगा उसके बाद फिर मैं डिसाइड करूंग कि मुझे क्या पहनने है और इतना जितना आप यहां देख रहे हो फैला हुआ हु लेंगे मेरी बहन के बेटी और मेरे भाई की बेटी दो के ड्रस पैक कर दी है और फिलाल मम्मी के लिए हम लोग दिसाइद कर रहे हैं उसके बाद मैं आपको कल सुपर दिखाऊंगी कि हम लोग पेहन के जाने वाले हैं क्योंकि राद बार आगे चलने वाला है नेक्स टे की शुरुवात हो चुकी है काफी देड़ से हम लोग तयार होके बैठे वे थे लेकिन ये बारिश है कि चार बजे शुरू हुई थी और अब पौने एक बज़े का टाइम होने वाला है बारिश रुकने का नाम नहीं ले लिए लेकिन हमें घर से अब निकलना है क्योंकि तयार हो गई है ममी के लिए जो ड्रेस तयार की थी ममी ने वह पहनी भी नहीं सबका बात मोड आफ है लेकिन आप हम लोग को निकलना है तो मैं तयारी पूरी कर चुकी हूं ममी को भी तयार कर रहे हूं वरसाती पैनाओंगी उसके बाद आपको लास्ट में दिखाती हूं लोग बड़साती पैनके कैसे दिखते हैं उसके बाद हम लोग निकल जाएंगे फिर आपको सीधे वहीं मिलेंगे जहां पर नामपरन हो रहा है ताई जी के घर पर इसका मेकप करने का क्या फायदा हुआ है तो रात हम लोगों ने काफी समय लगा के पूरी तैयारियां की क जो अपने रात में प्रेस किए वही पैने और मम्मी की जो साड़ी थी हम लोगों ने दुबारा सुबह प्रेस की नई साड़ी और फिर मम्मी ने ये वादी साड़ी बलू पहनी है और अब हम लोग बढ़साती पहन लिए दोनों माबेट और आपको बहुत जादा लेट हो पहुंचने के कुछी देर बात खाना भी शुरू हो गया और यहां पर आप भीड को देखकर अंदाजा लगा सकते हो बस भगवान की इतनी ही रहम रही कि खाने के समय पर बारिश ठोड़ा कम हो गई और लोग यहां पर जो महले वाले थे वो भी आपाए और जो हमारे जो और रिस्तिदार थे वो भी दिरे-दिरे करके यहां पहुंच गए काफी अच्छा रहा जो पूरा खाना था वो भी काफी टेस्टी था लोग भी काफी ज्यादा थे तो जितना भी प्रोग्राम हम लोगों ने डिसाइड किया था खाने से लेके बाकि और सारी ताइजी ने जो सोची रही होंगी most probably चीज पूरी हो गई है लगभग सारे ही लोग हम लोग के रिस्तिदार वगएरा जो थे वो यहां पहुंच गये थे हमारे फंक्शन में काफी अच्छा लगा बहुत दिनों बाद मिलकर जब हम लोग एक दूसरे से मिलते हैं काफी अच्छा लगता है क काफी सारे लोग ऐसे थी जिनसे मैं पहली बार मिली यहां पर कुछ लोग यहां पर गप्पे मार रहे थे कुछ लोग दूसरे कमरे में और कुछ लोग भावी जी लोग के साथ बैठकर तो मम्मी यहां पर ताई जी चाची जी भाई लोग के साथ बैठकर खूब गप्पे यह लाएं पीछ जो पीछे खाना कारी है हमारी भाबी जी है और बलू कबैथे करत्यां के बहुत जा्जाना मुश्किलन हो जाएगLeb जी ऐसा मेरी और उत्त overboard यह रही हमारी प्यारी सी मौसी जी, ग्रीन साडी वाली भी हमारी मौसी जी हैं, बहुत ही हसमों मौसी जी हैं मैं पहले बार मिली हूं उन लोगों से दो तीन दिन पहले जब हम टाई जिके हbach गे ख़र गय थे तब भी मौस handles से मिले घ्रा मिले थे , गाफी अच्छे लगा इन बहुत मज़ा आ रहाता है ये भाईया मेरे सबसे हंस्वोक महिया है सारे भाईयों में से सबसे ज़्यादा मज़ा हम लोग को इनी के साथ आता है याने लास तक जब तक यह लाइन नहीं छोड़ी खाने की तब तक मैंने कैप्चर करती रही और आगे पीछे को भी आप देख भाईया है यह हमेशा कोई भी फंक्षन होता हिए यह आते है बना निकस्त दिकले यहां को जुक्त कहनह एक लेने के बाद जरूरी है कि बंदा को यह अ की और मज़ा यह को आते हैं हैं भाईय मुझे दिखा देखा कर अपनी प्लेट को भर रहते और ऑंदर साथ ही में भाइया ने इन भी बोला है कि इस वीडियो को मेडी बीवी तक पहुछा तो ये भावी डेक सब्सक्राऀया और सबसे घृट ठावाई कंधे पर और भाईया ने भी अपनी प्रेट पूरी भर दी है अब एक को खाना खाने देते हैं और हम चलते हैं अंदर मौसी जी की गोध में है ये चोटी सी मेरी बेहन की बेटी बहाती क्यूत है ये अब ये भी सोके उठी है फिर मैंने से उठाया अपनी मौसी की परी बहुत ही प्यारी जी मैं आपको मिलाती हूं अपनी भाबी जी से और उनकी बेटी से जो है भुआ की परी लिए बिना देरी करते वे अब चलते हैं खाने की तरफ और यहां पर बैठी है पूरी जनता ताई जी चाची जी सब चाची शर्मा रही है और चाची जी को मैं पर कह रही हूं सबको पता चलना चाहिए आप लोगों ने कितना कितना खाना खाया है अब मेरी सीट पे मेरी धाली लखिए और यहां पर है मेरी दोनों प्यारी प्यारी भाबी जी कि सब इतने जादा बिजी थे कि फोटो ही नहीं ली गई हम लोग आ गए हैं नामकरंड से वापस चार बजी अराउंड हम लोग नामकरंड से वापस आ गए थे बारिश ने आज पूरे प्रोग्राम का मज़ा करती है लेकिन हम लोग फिर भी बहुत सारे लोगों से मिले अपने रहस्तदारों से मिले काफी अच्छा लगता है जब इतने टाइम बात आपके से समेल अपने और रिस्तदारों को और सबसे मिलाएंगे भी फिलाल आज के व्लॉग की एंडिंग में ही पर करूंगी अगर आपको मेरा ये व्लॉग पसंद आया है तो प्लीज लाइक शे सब्सक्राइब करना ना भूले साथी में बेल आइकन दीवियों से प्रेस करें जिससे आज के व्लॉग में बस इतना ही कल फिर मिलते हैं एक नए व्लॉग के साथ तक तक ले सवस्त रहें मत रहें प्यार बाते रहें